नमस्कार, स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी puzzles की, तो उसी को कंटिन्यू करते हैं। हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से सिंप्लीफाइड वर्जन में इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करना है और उसके आधार पर puzzles को सॉल्व करना है। चलिए प्रारंभ करते हैं। इंफॉर्मेशन दिया गया है, Six plays are to be organised from Monday to Sunday. सोमवार से लेकर रविवार तक छः जो नाटक हैं उनका मंचन होना है और इस तरह से होना है कि हर दिन एक नाटक खेला जा रहा है और एक दिन ऐसा है जिस दिन कोई भी नाटक का मंचन नहीं किया जाएगा, उसे हम No Play Day के नाम से जान रहे हैं। और ये कहा गया कि यह Monday या फिर Sunday को नहीं हो सकता, मतलब निश्चित तौर पे Monday और Sunday को किसी न किसी नाटक का आयोजन किया गया। जो भी प्लेज हैं, नाटक हैं, वो set of three plays each, मतलब तीन तीन के सेट में हुए ये छह प्लेज। और ये कहा गया कि कोई भी break नहीं है, मतलब जो ये तीन प्लेज हैं ये कंटिन्यूअस हुए, इनके बीच कोई break नहीं है। कहा गया है कि there is no no play day between them but immediately before this set और immediately after this set it is a no play day. मतलब तीन के बाद No Play Day वाली बात हुई और या फिर तीन से पहले, इन बिटवीन तीन के No Play Day नहीं है। फिर कहा गया कि play Z कब हुआ, play X कब हुआ, और play B और प्ले ए की बात की गई कि प्ले ए जो है उसके बाद हुआ है लेकिन तुरंत नहीं हुआ है बी। और इसी प्रकार play M की बात किया गया है कि वो Q के ठीक पहले हुआ है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कही गई कि all the six plays were held in the same month, सभी जो प्लेज हैं वो एक ही महीने में हुए हैं। अब आगे की बात करते हैं, क्वेश्चंस जो पूछे गए कि Monday को कौन सा प्ले ऑर्गेनाइज हुआ या फिर जेड किस दिन ऑर्गेनाइज हुआ, No Play Day किस डेट को था, या फिर कुछ स्टेटमेंट्स दे दिए गए, इनमें से क्या सही है और क्या गलत है। फिर प्ले Q किस दिन ऑर्गेनाइज हुआ, यह क्वेश्चन है। तो आपको करना यह है कि वीडियो को पॉज करना है और ट्राई करना है जो भी इंफॉर्मेशन दिया गया है उसके आधार पे सॉल्व करने का। होप सो आप लोगों ने अटेम्प्ट किया इस पजल को। तो अब आइए देखते हैं अप्रोच क्या है। तो जो भी प्लेज हैं वो Monday to Sunday की बात है, तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, ये आपके पास इंफॉर्मेशन है। साथ ही साथ कहा गया कि जो No Play Day है वह Monday या फिर Sunday को नहीं हो सकता। तो इसका अर्थ ये है कि इस दिन निश्चित तौर पे कोई न कोई प्ले ऑर्गेनाइज होगा। इसके अलावा जो बात कही गई वह डेट से संबंधित है।
अब यही सबसे इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है पजल का कि सारे के सारे जो भी Six plays हैं वो क्या है, सेम मंथ में हुए हैं। और एक इंफॉर्मेशन ये दिया गया है कि थर्टी फर्स्ट तारीख जो है उस दिन play X ऑर्गेनाइज हुआ। तो अगर हम प्लेस की बात करें तो निश्चित तौर पे ये होगा कि Monday to Sunday है और थर्टी फर्स्ट लास्ट है, तो उसके आगे तो डेट हो नहीं सकता क्योंकि सभी प्ले क्या हैं, सेम मंथ में ऑर्गेनाइज हुए हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ कि जो लास्ट संडे है उसकी तारीख क्या हो गई, थर्टी फर्स्ट। और ये जैसे ही हुआ बाकी हम सारा दिन लिख लेंगे। तो ये हम लोगों ने दिन की बात कर ली twenty five to thirty one. अब जो इन्फॉर्मेशन दिया गया है, जो कंक्रीट इन्फॉर्मेशन है, उसको आप रिप्रेजेंट कर देंगे। तो play Z कब हुआ, छब्बीस तारीख को, तो ये हमने लिख दिया play Z. Play Z को आपने असाइन कर लिया तो इसको कट कर लीजिए। नेक्स्ट कहा गया कि play X कब हुआ है, थर्टी फर्स्ट को, तो अगेन ये भी असाइन हो गया। नेक्स्ट ये कहा गया कि play B was not held immediately after play A, लेकिन जब भी होगा वो क्या होगा, ए के बाद होगा। तो ए और बी के सीक्वेंस की अगर बात करें तो कुछ इस तरह की बात है। और ये जो दूसरा इंफॉर्मेशन है play M was held immediately before Q, तो वो क्या होगा, इस तरह की बात होगी। अब आप ध्यान से देखें कि ये किस तरह से असाइन हो सकता है। एम और Q continuous होना चाहिए, तो एम और Q अगर मान लीजिए यहाँ पे हम कंटिन्यूअस करेंगे सपोज इन दोनों जगह पर, तो ये तो असाइन हो जाएगा, लेकिन यहाँ क्या हो जाएगा, No Play Day हो जाएगा, यहाँ पर हो नहीं सकता एम और Q। Next अगर बात करें इन दो पोजीशंस की अगर बात करें तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एम और Q अगर थर्सडे और फ्राइडे को असाइन करें तो क्या दिक्कत हो जाएगी, ये सैटरडे वाला जो है वो गैप हो जाएगा। तो सैटरडे वाला गैप भी नहीं होना चाहिए क्योंकि तीन तीन के सेट में होना है और उसमें कोई भी गैप नहीं होगा। तो मतलब एक असाइन हो चुका है तो इसके कंटिन्यूएशन में ये दोनों स्पॉट आपके पास अवेलेबल हैं। यहाँ की अगर बात करें Z assign हो चुका है तो इसके कंटिन्यूएशन में ये हम नहीं ले सकते क्योंकि इसको लेने के बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा, No Play Day हो जाएगा, जो कि इंफॉर्मेशन दिया गया है उसके साथ मिसमैच होगा। तो इसका अर्थ ये हुआ कि ये स्लॉट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। अब इन दोनों में असाइन करेंगे तो M और Q को असाइन किया जा सकता है, तो इस कारण से हम क्या करेंगे, M और Q को यहाँ असाइन कर देंगे। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो ए और बी का क्या रिलेशन है कि play B was not held immediately after play but was held after A, जो हम लोगों ने रिप्रेजेंट किया। तो ए के तुरंत बाद नहीं है लेकिन ए के बाद होना है, तो यहाँ पे हमने ए को रखा और यहाँ पे बी को रखा। तो इस प्रकार से सारे इंफॉर्मेशन हो गए। और थर्सडे को क्या हो गया, No Play Day. तो इस तरह से हम लोगों ने ये रिप्रेजेंट कर दिया और ये पजल आपका सॉल्व हो गया। क्वेश्चंस की बात करते हैं, क्या क्या क्वेश्चंस हैं। Which play was organised on Monday, तो देखिए Monday को कौन सा प्ले ऑर्गेनाइज हुआ है, तो ए हुआ है, तो ए की बात करते हैं, तो इसमें से क्या हो जाएगा, नन ऑफ these हो जाएगा। Which day was play Z organised, Z किस दिन ऑर्गेनाइज हुआ है, तो ट्यूसडे को हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शंस हैं none of these. Which date was a no play day, यहाँ अगर बात करें तो आपका No Play Day कब है, थर्सडे को अट्ठाईस को, तो अट्ठाईस ऑप्शन सही है। जस्ट अब ये इंफॉर्मेशन है कि कौन सा ट्रू है। देखिए play B is held immediately before play M, play B की अगर बात करें तो इमीडिएटली तो नहीं है। दूसरा है play Z is held after play B, play Z की अगर बात करें तो play Z जो है immediately after play B तो नहीं हुआ, तो ये भी आपका क्या है, नहीं हुआ। नेक्स्ट अगर बात करें there was a gap after two plays and four plays, ये भी सही नहीं है। First play was organised on the twenty fifth, ये आपका ऑप्शन सही है। नेक्स्ट अगर बात करें play B was held on Friday, तो ये भी सही नहीं है। Which day was play Q organise, तो प्ले Q किस दिन ऑर्गेनाइज हुआ है, सैटरडे को, तो ये ऑप्शन आपका सही हुआ, सी ऑप्शन। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।